और इधर अमेरिका इसराइल को इरान की बड़ी चनोती सामने आ गई है इरान ने दिखाई महाविनाशकारी ड्रोन शहीद 169 गाजा की ताकत 500 किलोग्राम तक फिलोड ले जाने में सक्ष्म है ये और तेरह शक्तिशाली बमों को ले जा सकता है गाजा ड्रोन अमेरिका से खफा इरान लगतार अपनी स्टैने ताकत बढ़ाने में जुटा है परमाणु बम बनाने के लिए लालाईत इरान अपनी ड्रोन पावर को लगतार अपडेट कर रहा है इरान के कामिकाज से शहीद ड्रोन 136 की ताकत दुनिया रूस युक्रेण जंग में देख चुकी है रूस ने इरान के शहीद ड्रोन से युक्रेण पर कहर पर पाया अब इरान ने शहीद सिरीज के नए ड्रोन की ताकत दुनिया को दिखाई है इरान का ये नया स्ट्राइ का विंग स्पैन 21 मीटर वजन 3.1 टन और इंजन 750 होर्स पावर का है गाजा द्रोन 350 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से 35 घंटे तक लागतार उडान भरने में शक्षम है शहीद 119 गाजा 11 किलोमीटर तक उड़ सकता है शहीद 119 अमेरिका के MQ-1 प्रिडेटर और MQ-9 इन रीपर ड्रोन से काफी मिलता चुलता है गाजा को शेड़ेड एविएशन इंडस्ट्रीज ने डवलप किया है जबकि इसका प्रोडक्शन हिसा कॉर्पोरेशन कर रहा है 2021 में शहीद 119 गाजा का एलान किया था 2022 में सीना में शामल किया गया कि अवलपोरेशन किया थोग प्रोड़न से कॉर्पोरेशन किया जबकि रमी ड्रोड़ता है तर रहा है रहा है weekend